इस वक्त की बड़े कबर आ रही है राय फोक से जहांपर सीम भूपेश बगेल दिलनी के लिए रवाना हुए हैं और कल बारा से एक बजे तकरीबन प्रधान मंतुरी नरंदर मोदी से उनका मुलाकात का समय है और ऐसे में कई विश्यों पर वो चार्चा करेंगे प्रधान मं मंतुरी से घेट मुलाकात का कारिकम है कल बारा से एक बजे तक उनसे मुलाकात करेंगे चर्चा करेंगे सिस्टा चाटर यह मुलाकात होगी और कई विश्यों पर चाथ गड़के वो अपनी बात रखेंगे और हो सकता है क्योंकि माता का जो आज नितन हुआ है प्रधान मं मुलाकात का कारिकरम ते है तक्रीवां 12 से एक बजे का समय बताया गया है किस दर्म्यां मुलाकात हो सकती है लेकिन जानकारी मिली है फिलहाल सीम मुपेश भगिल रवान हो गये हैं प्रदीप जुल गोए हैं सथ्टक क्या कुछ कारेख्रम है और दिली गए हुए हैं दिली में किन-किन मंत्रियों से केंद्री मंत्रियों से प्रधान मंत्री से मुझ्त बताया जा रहा है कि लगबहरत हैं 갖 बताया है बारा से एक बज़े के बीच करेंगे और फिर्देश के तमाम बिषय प्रदान मंतरी के सामने रखेंगे। फिलाल शक्तिवगर में अभी आरक्षण का मुद्दा घरमाया हुआ है विजान सावा से पारित होकर राजबगन लेजा गयाता है। लेकिन अभी तक हस्ता अच्छन नहीं हुए है निस्टेट और मुक्मंतरी वगेल फिर्दान मंतरी के सामने रही रख सकते हैं और जासे कि देखाजाब के रॉयल्टी की राती सरकार को नहीं दी जाती है वात की एम लगतार कहते भी है कि इन सरकार के दौरा राती रोग दी ठायते हैं तो एक जातिएं लिभी मुकं मंध्री प्रदान मंत्रे सामने रक हो त sponsor टौर प्रदेश तमाम इसा जगरनेत पर्दीब शुक्ति हापका और जौन का इसी मुटर्स कर सकते हैं प्रदानमंतरी नहिय्द बोदी से और अन्य विश्य Misattram